जैसे ही आप उनके साथ ये शेयरिंग करते हैं या बातचीत शुरू करते हैं तो वो सारी के सारे स्क्रीन रिकॉर्ड वीडियो के माध्यम से कर लेते हैं और उसके बाद शुरू होता है सेक्सटॉर्शन का स्कैम। एक रुपया भी सेक्सटॉर्शन के नाम पर, एक्सटॉर्शन के नाम पर, धमकी के नाम पर या आपको बेइज्जत कर देने के नाम पर, दोस्तों एक बार गई हुई सामाजिक प्रतिष्ठा ना कभी सुधारी नहीं जा सकती, इसीलिए जरूरत है। हाय फ्रेंड्स, अगर आप भी सोशल मीडिया पर हैं तो सावधान हो जाइए। आज बहुत सारे स्कैमर्स आपके सोशल मीडिया अकाउंट पर घात लगाकर बैठे हैं। वो केवल एक इस इंतजार में हैं कि आप एक छोटी सी गलती करें और आपका बैंक अकाउंट खाली कर दें। आइए इस बात को ध्यान से समझते हैं। आज एक नया ट्रेंड मार्केट में चला है और उस ट्रेंड का नाम है सेक्सटॉर्शन। अब ये sextortion kya hai और ये कैसे होता है और इस स्कैम के हो जाने के बाद कब आपको पता लगता है कि आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा और बहुत अधिक पैसा जा चुका है। आइए इस स्कैम को अच्छे से समझते हैं। दोस्तों, ह्यूमन टेंडेंसी है ना, वो अपोजिट सेक्स के प्रति बहुत ज़्यादा संवेदनशील है। जैसे ही आपको किसी व्यक्ति की फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है ना, किसी महिला की फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है, तो आपको लगता है कोई नया पार्टनर आया है। आप तुरंत उसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं और जैसे ही आप फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करते हैं, वो तुरंत आपके मैसेंजर पर या डीएम पर आपको एक मैसेज टेक्स्ट करते हैं, हाय, हेलो या I want to know more about you, और बहुत तरह के मैसेज करते हैं। एक तरह से ऐसे चैट करना शुरू कर देते हैं जिससे आपको लगता है कि मेरी बातचीत यहाँ पर शुरू हो गई है, हो सकता है मेरा नया फ्रेंड सर्कल डेवलप हो जाए या हो सकता है मेरा बॉयफ्रेंड या मेरी गर्लफ्रेंड बन जाए। और यहाँ पर उसके बाद वो आपसे डिमांड करते हैं आपके मोबाइल फ़ोन की, और जैसे ही आप मोबाइल फ़ोन उनके साथ शेयर करते हैं वो आपस में डिस्कस करना शुरू कर देते हैं कि मैं आपको अपनी फ़ोटो भेजती हूँ, चलो हम मिलते हैं, अभी मिलने का टाइम मेरे पास नहीं है, चलो मैं अपनी फ़ोटो शेयर कर देती हूँ। और धीरे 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 अपनी बहुत सारी नॉर्मल से लेकर और न्यूड तक बहुत सारी फ़ोटो शेयर करना शुरू करते हैं। उसके बाद में आपसे डिमांड करते हैं जब आप कंफर्टेबल हो जाते हैं कि चलो हम अभी तो मिल नहीं पा रहे, पहले हम वॉइस चैट पर बात कर लेते हैं, वॉइस कॉल पर बात कर लेते हैं। और जैसे ही आप वॉइस कॉल पर उनसे बात करते हैं तो वो प्रयास करते हैं कि आपको ऐसे आ, समय पर लाया जाए जिसमें आप अपने प्राइवेट पार्ट्स को दिखा सकें या आप अपने प्राइवेट समय पर हों जहां आप अपनी पर्सनल लाइफ को उनके साथ न्यूड लेवल पर या किसी भी तरह से आप उनको शेयर कर सकें। जैसे ही आप उनके साथ ये शेयरिंग करते हैं या बातचीत शुरू करते हैं तो वो सारी के सारे स्क्रीन रिकॉर्ड वीडियो के माध्यम से कर लेते हैं और उसके बाद शुरू होता है सेक्सटॉर्शन का स्कैम। और इस स्कैम में सबसे पहले वो आपसे डिमांड करते हैं एक अमाउंट का कि भाई मुझे कुछ पैसे की ज़रूरत है, मेरी हेल्प कर दो। या पहले तो वो इमोशनल तरीके से आपसे पैसे की डिमांड करते रहते हैं, मैं मिलना चाहती हूँ या मिलना चाहता हूँ, अभी मुझे पैसे की ज़रूरत है, मुझे ये काम करना है, मुझे वो काम करना है। और जैसे ही आपको लगता है ना कि मैं पैसे की बात मुझसे कर रहे हैं और आप अवॉइड करना शुरू करते हैं, तो यहाँ से धमकी शुरू हो जाती है कि अगर आपने मुझे आ, पैसे नहीं दिए तो ये वीडियो मैं मार्केट में वायरल कर दूंगा, फेसबुक पर, लिंक्डइन पर, सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर इसको अपलोड कर दूंगा। और दूसरा, आपके फ्रेंड रिक्वेस्ट में आपके पेरेंट्स, आपके ब्रदर, आपके सिस्टर, आपके मदर, आपके रिलेटिव्स, सबके साथ वीडियो को शेयर कर दूंगा। और यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, इस अवस्था में आते ही ना हर व्यक्ति की सट्टी बिट्टी गोल हो जाती है। उसको लगता है पता नहीं क्या मेरी लाइफ में हो गया और आज मेरी सामाजिक प्रतिष्ठा है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और जैसे ही वो व्यक्ति इस दबाव में आता है तो वो डिमांड करते हैं मनी, और वो मनी का अमाउंट जो होता है ना बहुत नॉमिनल होता है, ताकि व्यक्ति को लगता है यार चलो इतने पैसे में जान छूट रही है, छोड़ देते हैं। हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये की डिमांड होती है। और जैसे ही आप पहली बार पैसा देते हैं तो समझ लीजिए अब आप उस स्कैमर के जाल में अच्छे से फंस चुके हैं और धीरे धीरे वो पैसे की डिमांड बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है और आपको ब्लैकमेल लगातार करता जाता है। इसके अलावा इस तरह के स्कैम में ना केवल एक यही तरीका नहीं है कि आपकी वीडियो को रिकॉर्ड किया और लीक करने की धमकी देकर आपसे पैसे मांगना शुरू कर दिया, और भी कई तरीके हैं इस तरह के स्कैम में आपसे पैसे की डिमांड करने वाले। वो क्या है, वो कई बार क्या कहते हैं कि आपको कॉल आएगा साइबर सेल से कि भाई आपका कोई एक प्राइवेट वीडियो है और इस तरह से वो इलीगल वीडियो है और वो सोशल मीडिया पर अपलोड हो चुका है और साइबर सेल में आपकी कंप्लेंट आई है कि आप इस तरह की इलीगल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। मैं साइबर सेल से बोल रहा हूँ, इंस्पेक्टर बोल रहा हूँ या ऑफिसर बोल रहा हूँ, आपको अगर ये वीडियो यहाँ से डिलीट करवानी है या ये कंप्लेंट खत्म करनी है तो इसके लिए आपको इतनी फीस पे करनी पड़ेगी जिसकी आपको एक ऑथराइज स्लिप भी मिलेगी। आपको लगता है कि चलो ठीक है साइबर सेल से मेरे पास कॉल आई है। मैं आपसे पूछता हूं कि हमारे इंडिया का साइबर सेल इतना फास्ट कैसे हो गया कि एक स्कैमर ने यहाँ पर वीडियो अपलोड किया है और यहाँ पर साइबर सेल को पता भी चल गया और गवर्नमेंट ने एक डिपार्टमेंट बिठाया है जो कॉल करके कह रहा है कि आप किस तरह की वीडियो डिलीट करने के लिए हम फी चार्ज कर रहे हैं। इस बात को बहुत से ध्यान से समझ लो, इस तरह के साइबर सेल की जो कॉल्स आपके पास आती हैं ये भी इन्हीं स्कैमर्स का एक पार्ट है जो आपको अलग अलग तरीके से पैसा वसूल करने के लिए प्रेशराइज करते हैं। फिर एक और तरीका है, उसमें क्या कहते हैं कि भाई मैं यूट्यूब अकाउंट से बोल रहा हूँ, यूट्यूब मैनेजर बोल रहा हूँ, आपका आपका एक वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हुआ है, वो वीडियो आ, आ, किसी ने अपलोड किया है, लेकिन आप चाहते हो कि मैं इस यूट्यूब वीडियो को रिमूव कर दूं, तो यूट्यूब की एक फीस है वो आपको पे करनी पड़ेगी। यूट्यूब कब से पैसे लेकर वीडियो डिलीट करने का काम करने लगा? तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि जब आप पैनिक हो जाते हैं ना, घबरा जाते हैं, तो आपको लगता है कि कहीं से भी मेरा प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाए, चाहे वो जो स्कैमर है वो मुझसे पैसे लेके वीडियो को डिलीट कर दे, या साइबर सेल डिलीट कर दे, या यूट्यूब खुद डिलीट कर दे, या फेसबुक डिलीट कर दे। अलग अलग तरीके से आपसे पैसे वसूली के लिए कॉल करके प्रेशर बनाया जाता है ताकि आप अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा को बचा सकें। इसी डर को आपको हमेशा दिखाया जाता है। अब इस तरह की प्रॉब्लम आपके साथ ना हो, उसका सॉल्यूशन क्या है, इस बात को समझ लेते हैं। सबसे पहली बात, इस तरह का कोई भी स्कैम आपके साथ ना हो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल में जितने भी आपके अकाउंट हैं उन प्रोफाइल को लॉक रखना है ताकि अननोन पर्सन उस प्रोफाइल को अंदर से ना देख पाए।
फ्रेंड्स, कोई भी स्कैमर जब आपके साथ स्कैम करता है ना, तो सबसे पहले वो आपकी पूरी प्रोफाइल को स्टडी कर लेता है कि भाई ये बंदा क्या है, किस लेवल का घर है, किस लेवल का इंफ्रास्ट्रक्चर है, किस लेवल का लोग हैं, कैसे फैमिली के लोग हैं, कैसे फंक्शंस में जाता है, कहाँ आना जाना है, कैसा ड्रेसअप सेंस है, किस तरह का उठना बैठना है, कहाँ पर खाना पीना है। उसी के हिसाब से वो आपको टारगेट करते हैं कि ये बंदा एक ऐसा बंदा है जो मुझे इतना पैसा दे सकता है। Fine. And don't accept unknown video calls. हम में से बहुत सारे लोग ना वीडियो कॉल्स को बड़ी जल्दी एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो वीडियो कॉल को एक्सेप्ट ना करें। आपको लग रहा है ना आप प्राइवेट टाइम पर नहीं है, वीडियो कॉल एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन दूसरे व्यक्ति ने आपको वो न्यूड फोटो वहां पर, वीडियो वहां पर चलाई हुई है, वो उसके ब्याह पर भी ब्लैकमेल कर सकता है कि भाई ये बंदा मुझे वीडियो कॉल करता है और मुझे मजबूर करता है कि मैं अपने प्राइवेट टाइम पर आ जाऊं या न्यूड फोटोज़ में आ जाऊं, न्यूड हो जाऊं एक तरह से। तो यहाँ पर आप उस तरह की इसी तरह की अननोन वीडियो कॉल्स को एक्सेप्ट ना करें। Don't share your private life with anyone. अब बात ये नहीं है कि आप अननोन लोगों से शेयर ना करें, आपके नोन लोग भी हैं ना, उनसे भी शेयर ना करें। कई बार जाने अनजाने में गलती से वो चीज़ वायरल हो जाती है या उनके पास से लीक हो जाती है या उनके पास से उनके फ्रेंड सर्कल में कहीं पहुंच जाती है और आप एक बहुत बड़ी समस्या में फंस जाते हैं। दोस्तों, एक बार गई हुई सामाजिक प्रतिष्ठा ना कभी सुधारी नहीं जा सकती, इसीलिए ज़रूरत है सावधानियां बरतने की। उसके बाद आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अगर आपको लगता है कि ये संदिग्ध प्रोफाइल है जो गलती से आपके अकाउंट में आ गई है, तो आप उसको तुरंत रिपोर्ट करें ताकि सोशल मीडिया हैंडल उसको स्टडी करके, चेक करके, उस पर इंक्वायरी करके उसको डिलीट कर सके। अब मान लीजिए आपने सॉल्यूशन पूरा बरता, लेकिन उसके बाद भी आपसे गलती हो गई या जाने अनजाने में आपका कोई ऐसा वीडियो रिकॉर्ड हो गया जिसकी वजह से आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा जा सकती है और वो स्कैमर आपसे पैसे लेने के लिए प्रेशर बना रहा है। तो सबसे पहले तो घबराएं ना। क्या होता है कि जब भी किसी व्यक्ति के साथ समस्या होती है ना, वो घबरा जाता है क्योंकि अपने आप को अकेला महसूस करता है कि घर वालों को कैसे बताऊंगा, फ्रेंड्स को कैसे बताऊंगा, पेरेंट्स को कैसे बताऊंगा, मेरे रिलेटिव्स क्या सोचेंगे, फ्रेंड्स मेरे बारे में क्या सोचेंगे, समाज में मेरी क्या इज्जत रह जाएगी। तो घबराएं ना सबसे पहले। उसके बाद कॉन्टैक्ट your advocate, अपने एडवोकेट को कॉन्टैक्ट करें, उसको सारी इन्फॉर्मेशन बताएं ताकि वो लीगल ड्राफ्टिंग ठीक तरीके से कर सके। उसके बाद में क्या करें, register complain in cyber cell. Cyber cell में कंप्लेन रजिस्टर करें। पुलिस डिपार्टमेंट ने एक साइबर सेल बनाया हुआ है जहां पर आप अपनी कंप्लेन को रजिस्टर कर सकें कि मेरे साथ इस तरह का एक फ्रॉड हुआ है या स्कैम हुआ है या इस तरह से मेरे साथ एक आ, पैसा वसूली के लिए सेक्सटॉर्शन का मेरे पास एक वीडियो या कॉल आया है। फाइन। उसके बाद क्या करना है, आप क्या कर सकते हैं इसके अलावा साइबर सेल, गवर्नमेंट का एक साइबर सेल है cyber crime dot G O V dot in, इस साइट को अच्छे से नोट कर लें, cyber crime dot G O V dot in. यहाँ पर भी आप एक पूरी की पूरी जो आप स्कैम आपके साथ हो रहा है उसकी इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं कि सर ये एक अकाउंट है, इससे मेरे साथ ये स्कैम हुआ है, वो आईपी एड्रेस चेक करके उस व्यक्ति की ऑथेंटिक आइडेंटिटी निकालने का पूरा प्रयास करते हैं और आपके पास एक रिपोर्ट भी यहाँ पर होती है। टेल your family, अपनी फैमिली को इसके बारे में ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, फैमिली में कई बार बच्चों से ही गलतियाँ हो जाती हैं। मैंने ये वीडियो क्यों बनाया इसके बारे में आपको बता देता हूँ। हम लोग डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स कराते हैं और बहुत सारे यंगस्टर, सीनियर सिटीजन, हर तरह का व्यक्ति, बिजनेस ओनर, प्रोफेशनल उस डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स को करता है। कई बार उनके साथ भी ऐसी गड़बड़ हो जाती है ना, तो सबसे पहले वो हमें कॉन्टैक्ट करते हैं कि सर कैसा हम क्या करें कि हमारा वीडियो वहाँ से डिलीट हो जाए या हमारा वीडियो वायरल ना हो, क्या मैं उसको पैसे दे दूँ या मैं पैसे दे के वीडियो डिलीट करा दूँ। तो ध्यान रखिए, कभी भी इस तरह के लोगों के चंगुल में नहीं फंसना है। आप अपने फैमिली को ज़रूर इसके बारे में बताएं। अगर आप मैरिड हैं तो अपनी वाइफ से इस बात को डिस्कस करें कि मुझसे गलती हो गई, इस तरह से मेरा वीडियो रिकॉर्ड हो गया, या आप अपने हस्बैंड को इन्फॉर्म करें कि मेरा इस तरह का एक वीडियो रिकॉर्ड हो गया है, अब हमें क्या करना चाहिए। क्योंकि जब फैमिली का सपोर्ट होता है ना, तो बड़ी से बड़ी लड़ाई लड़ने के लिए भी ना आप अपने आप को मजबूत महसूस करते हैं। और उसके बाद जब आप ये सारी चीज़ें कर लें तो किसी भी व्यक्ति को not even a single rupee, एक रुपया भी सेक्सटॉर्शन के नाम पर, एक्सटॉर्शन के नाम पर, धमकी के नाम पर या आपको बेइज्जत कर देने के नाम पर किसी को ना दें। आपको पता नहीं है, शायद इस तरह के जो स्कैमर होते हैं, जब वो धमकाने की कोशिश करते हैं और व्यक्ति नहीं डरता है तो वो वायरल वायरल नहीं करते वीडियो, क्योंकि उसके बाद तो अगर उसने कंप्लेंट कर दी तो बहुत ज़्यादा सर्चेज चलना शुरू हो जाएंगे, उसके बारे में इंफॉर्मेशन निकलना शुरू हो जाएगी। इसीलिए एक रुपया भी ना दें। अगर आपने एक बार भी पैसा दिया तो समझ लीजिए आप चंगुल में फंस चुके हैं और वो स्कैमर अलग अलग दोस्तों के साथ मिलकर, अलग अलग स्कैमर्स के साथ मिलकर आपसे पैसा वसूली करता ही रहेगा। कभी यूट्यूब के नाम पर, कभी साइबर सेल के नाम पर, कभी वीडियो वायरल के नाम पर, कभी अलग अलग प्लेटफॉर्म के नाम पर आपको आपकी ज़िंदगी एक तरह से जहन्नुम बन जाएगी। इसीलिए ज़रूरत क्या है इन बातों को अच्छे से समझने की और ऐसा प्रयास करने की लाइफ में संयम बनाए रखें, बहुत अधिक पेशेंस रखें। ऐसा नहीं है कि लाइफ में आपको कभी कुछ मिलने वाला नहीं है, आपको एक अच्छा पार्टनर मिलेगा। एक समय आएगा जब एक बेहतर पार्टनर आपका आपकी लाइफ के साथ आपके साथ होगा, आपकी फैमिली भी उसमें सपोर्ट करेगी, सोशल समाज भी उसमें सपोर्ट करेगा। पर अपना संयम बनाए रखें, इस तरह की मिस्टेक कभी ना करें, ये आपके जीवन को नर्क में डाल सकती है, आपका भविष्य खराब कर सकती है। और मेरा सभी स्पीकर से भी एक रिक्वेस्ट है, आज उनके उनको बहुत सारे लाखों करोड़ों लोग फॉलो करते हैं, उनकी बात को सुनते हैं, समझते हैं, उस पर अमल करते हैं। तो मेरा स्पीकर से भी रिक्वेस्ट है कि इन विषयों पर भी वीडियो बनाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अवेयर हो सकें और अपने जीवन को, अपने भविष्य को बेहतर बना सकें। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।